भोपाल के अस्पताल के बच्चा वार्ड में लगी आग, जिसके चलते चार नवजात शिशुओं की हुई मौत। जी हां, और इस घटना के बाद ही भोपाल के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पीड़ितों के परिजनों को चार चार लाख रुपए देने की घोषणा की है। नमस्कार, मैं मोनाली पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। जी हां, भोपाल के कमला नेहरू अस्पताल में सोमवार को आग लग गई, जिसके चलते वहां पर भर्ती चार नवजात शिशुओं की मौत हो गई। राज्य के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि शॉर्ट सर्किट के कारण विशेष नवजात देखभाल इकाई एसएनसीयूआई वार्ड में आग की सूचना मिलते ही हम अन्य लोगों के साथ मौके पर पहुंचे। वार्ड के अंदर अंधेरा था, हमने बच्चों को बगल के वार्ड में शिफ्ट कर दिया, लेकिन चार बच्चों की मौत घटना के समय ही हो गई। एक अधिकारी ने बताया कि आग अस्पताल के तीसरी मंजिल के एक वार्ड में लगी, जिसमें आईसीयू है। घोषणा के तुरंत बाद ही भोपाल के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पीड़ितों के परिजनों को चार चार लाख रुपए देने की घोषणा की है। फतेहगढ़ दमकल थाना प्रभारी जुबेर खान ने बताया कि रात करीब 9 बजे आग लगी और आग बुझाने के लिए दमकल की 8 से 10 गाड़ियां मौके पर पहुंची। मुख्यमंत्री ने घटना को अत्यंत दुखद बताया, साथ ही कहा कि प्रशासन की टीम और बचावकर्मी मौके पर घटनास्थल पर पहुंच गए थे। घटना पर मेरी निरंतर नजर है, संबंधित अधिकारी निरंतर मेरे संपर्क में हैं। आपदा प्रबंधन के सारे उपाय किए जा रहे हैं। अस्पताल प्रबंधन को बच्चों की समुचित देखभाल के निर्देश दिए गए हैं। वार्ड में बचाव कार्य तेजी से जारी है। शिवराज सिंह चौहान ने एक ट्वीट में कहा कि घटना की उच्च स्तरीय जांच के आदेश दे दिए गए हैं। जांच अतिरिक्त मुख्य सचिव स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा मोहम्मद सुलेमान द्वारा की जाएगी।